हेलो बच्चो मैं डॉक्टर लक्ष्मी शर्मा आपके अपने चैनल दा लानिंग अड़ा के अंतरगत हिंदी की कक्षा लेकर हाजिर हुई हूँ मुझे उमीद है कि आपने इसके अंतरगत बहुत सारी चीजे सीखी होंगी जो आपने पढ़ा होगा उसका रिवीजन का मौका मिला होगा जो बच्चे नए जुड़े होंगे उने बहुत सारी चीजे जानने का मौका मिला होगा इस तरह से हम लोग कक्षा को आगे की तरफ ब लाइन तो आप ध्यान रखिए इस चैनल को शेयर करिए लाइक करिए और सब्सक्राइब किजिए तो आपको आगामी सारे चीजे पता चलेंगी तो आज बात करते हैं हम लोग विशेशन की विशेशन किसे कहते हैं आप जानते हैं कि हम रटी रटाई परिभाशा पढ़ लेते हैं और किताबों में कभी-कभी इतर भी प्रश्न पत्र में आ जाते हैं सो विशेशन की एक परिभाशा सभी बच्चों ने रट रखी होगी जो संग्या सरविनाम की विशेशन बताते हैं उन्हें विशेशन कहते हैं मुझे उमीद है कि आप लोग किताबी परिभाशाओं के साथ साथ यदि आप हिंदी का प्राक्टिकल अभ्यास अपने अनुभाव पे करेंगे तो आपको वो नंबर दिखाई देंगे जो अभी तक आप हिंदी में गेन नहीं कर पाते थें मुझे लंबा अरसा हो गया और मैं यह नहीं कहूंगी कि मुझसे पढ़ने वाले बच्चे क्या हैं और क्या नहीं यह बहुत कलक चीज है जब आप आफ लाइन जुड़िएगा तो बात करेंगे लेकिन ऑनलाइन बात करते हैं कि ऑनलाइन की प्रक्रिया में आपको मैं जितने चीजे बता रही हूं वो चीजे आप सीखिए सो इसपे बात करते हैं विशेशन हम वही परिभाशा रटी रटाई अगर बता दें और कुछ प्राक्टिकल ना बताएं तो बात नहीं बनेगी संग्या और सर्विनाम की विशेशता बताने वाले शब्द विशेशन कहलाते हैं तो एक संग्या का उधारन और एक सर्विनाम का जैसे वह लंबा है यह है आपका सर्वेनाम और यह है विशेशन का शर्ट विशेशन का अर्थ होता है गोड़ याद रखिएगा कोई ना कोई कॉलिटी ठीक है आप संग्यादे देखिए राम और है अब आप देखिए संग्या है और यह विशेशन आप परदा रंग रंगा है जैसे आपने का कमरा गर्णार है ठंड़ कोई आपने विशेशन का शब्द लिया जो किसी चीज़ के गुड़ को घॉलिटी को बताता हो तो वह विशेशन ही कहलाता है याद रखिएगा नहीं बुराई के भी शब्द आते हैं जैसे आपने का रामड एक दुष्ट वेक्तिता तो दुष्ट यहां पे आपका हो गया गुर्ड तो आपको यह याद रखना है कि कौन सी चीजे कैसे कहां कर्मट हो रही हैं और किसके साथ लगकर उसकी विशेष्टा बता रही है तो कि यह देखें संग्या और सललाम की विशेष्टा बताने वाले गुड़ ही विशेष्ण कहलाते हैं तो यह विशेष्ण चार प्रकार के होते हैं उसका भी एक बाद डाइग्राम देख लीजे आप सभी लोग चार प्रकार का होते हैं विटा यह अो प्रकार को मेंवड़लों के लिएया के लगड़शों हैं अजिए्टा मेंवड़बगरी लिए्टा ठीक है चार यह आपको देख रहे हैं अब इनके अंदर ही पार्ट्स होते हैं वो भी में बता देती हो यह पार्च प्रकार के होते हैं गुर्दोश वाचर आकार वाचर रंग वाचर काल वाचर और दशा वाचर साथ प्रकार के हैं दिशावाचर और इस्थानवाचर यह दो प्रकार के होते हैं निश्चित परिमार और निश्चित परिमार निश्चित संख्या वाचर और इसके भी दो पार्ट्स होते हैं ठीक है और यह इसके आपके पांच पार्ट्स होते हैं कि वाचर बाट्स कि अबस्षार्ब्स अबस्पित सबदाध पर निश्चित सेख्चित जड़ स्चित बच्छित स्वित अबस्पित स्थाचर इसकार अबस्चित स्वित है आप देख सकते हैं मैंने डाइग्राम बना दिया है बहुत गर से देखिएगा ठीक है कि अ देखिए सबसे पेहला भेरोता है हमारा गुर्भाचक विशेशार जो साथ संघ्ष्ध परिमार वाचक विश्युर्하겠습니다 दो प्रकार का होता रहे लिए निश्श्शी संघ्ष्ध वाला जो है वह प्र वा हथ powernik वयाता है अप st exhaust जोब मिलाके अगर आपको यह डाइग Sanskrit right कि इसके अंतरगत शर्वाद आते हैं तो आप अब अच्छे से काम कर सकते हैं सबसे पहले बात करते हैं देखिए हैं जब किसी कम्या संग्या के अंतरगत कितने तरह कि शब्द आते हैं मैंने भी बताया है वेक्ति वस्तू स्थान और भाव ठीक है चार अगर इन शब्दों इन चार तरह के तत्थियों के जब कोई गुण बताओगे चाहे वह दोस हो चाहे वह इन पांचों में से किसी भी तत्थय में आता हो यह विशह में आता हो तो आपका वो नाम से जाना जाता है जैसे मैं आपको फ्रयोग करके दिखाती हूँ राम एक अच्छा बालक है राम आपका जैसे हमने कहा कि ऐक लाल्ची बालक है थो दोश राम मोटा है राम काला है खाना बासी है राम निर्धन है ठीक है घर पूर दिशा में है ठीक है और जैसे भोपाली सूर्मा प्रिसिद्ध है या बरारसी साड़ी प्रिसिद्ध है तो इस तरह के जितने भी आपके शब्द आते हैं जो संग्या या सरवनाम के साथ लगकर उसकी विशेष्टा को गुड दोश अकाल रंग काल दशा दिशा इस्थान के अधार पर बताते हैं तो गुडवाचक विशेष्ण कहलाते हैं तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी अब आते हैं परिमार वाचक पर परिमार का मतलब होता है नाप तॉल जिन संग्याओ के शब्दों को हम जैसे किसी नाप सकते हैं तॉल सकते हैं ठीक है जिसमें के लिए लीटर मीटर गज सेर आपका एक प्रश्ण भी आया था कि दो गज मलमल तो आप यहां पर गज क्या लगा रहे हाथी नहीं गज का मतलब होता है नापने का पुराना शब्द है गज जैसे एक गज दो गज आपने सुन जब आप नाप तौल वाले शब्दों के द्वारा बताते हैं और उनके साथ संख्या लगाते हैं तो कहलाते हैं निश्चित परिमार वाचक विशेशा जैसे मुझे दो किलो चावल चाहिए मुझे तीन लीटर दूद लेना है तो जब आपने इस तरह के कोई भी आपने ब लगएगा जितनी भी नाप तौल वाली वस्तु होती हैं फिर से रिपीट कर रहे हो उनके साथ नाप तौल के जो मानक शब्द लगाए जाते हैं वह सब की किसे आते हैं परिमार वाचक विशेशन में इंधस आप करते हैं संख्या वाचक विशेशन पर ठीक हैं हम बात पहले इसकी भी कर लेते हैं इसकी भी बता देते हैं जब हम नापतौल के शब्दों के साथ संख्या लगाते हैं तो वह बन जाता है निश्चीत और जब हम कुछ थोड़ा जरा लगाते हैं तो वह बन जाता है निश्चीत जैसे आप पुधारन देख सकते हैं मुझे थोड़ी चाय चाहिए मुझे थोड़ी चाय पीनी है तो अगर आपने यह थोड़ी जो चाय की इसलिए हमें नहीं पता कि कितनी लेकिन यह हमारा क्या होगा अगर मैं आपकी दो मुझे तीन लीटर चाहे चाहिए या दो लीटर चाहिए या एक किलो गेव। चाहिए तो यह सब हमारा निश्चित में चला जाएगा तो यह आपको समझ में आ गई योगी बात अब आते हैं हम संख्या वाचक विशेशन पर ठीक है संख्या वाचक विशेशन मतलब होता है गिनना हम गिनते हैं काउंटिंग करते हैं तो उन सारे शब्दों को हम् कहां रखते हैं संख्यावाचर विषेशण में आप देखिए जैसे हम कहते हैं कि घर में चार लोग रहते हैं चार लोग की गणणा कर piace चार लोग रहते हैं ठीक है चार लोग यहां पर काउंटेवल है तो इसलिए यह आपका निश्चित आपका संख्या-वाचक विशेशन में लेकिन अमने कुछ लोगों से मिले तो यह हमारा हो जाएगा अनिश्चित गर्ण संख्या-वाचक विशेशन जिसके पांच वेद होते हैं यह भी कई बार दीपली पूछा जाता है ठीक है आप देख सकते हैं गर्णा-वाचक क्रम-वाचक कावरिती समुदाय प्रतेग वाचक और यह दो रूपों में विभाजित होता है पूर्ण और अपूर्ण ठीक मैं कुछ बता देती हूँ अगर हम कहते हैं एक दो तीन संख्या का नॉर्मल रूप यानि सामान में रूप तो वह आता है गर्णावाचक में अगर हम कहते हैं पहला दूसरा तीसरा तो और जब एके करके आओ बारी बारी आओ प्रतेक को मिलेगा इस तरह से जब बोलते हैं तो हमारा यह प्रतेक वाचक आगामी जित्ती भी कक्षा होंगी उसमें आपको इस सब जब विशेषन के रूख में बदल जाते हैं यह प्रयोग होते हैं कहीं तो वह सारवनाम एक विशेषन ऑप्रतेगे स्यमें जियुक्त इसे जो सर्वे नाम अपने रूप को ना बदले और संग्या के साथ लगकर उसकी विशेष्टा बता है तो वह मौलिक होता है और जो अपने रूप को बदल दे तो वह हमारा होता है योगिक जैसे कि मैं कुछ करके दिखाती हूं आपको उधारण देखिए अगर मैंने कहा कि कोई औरत आई है और कोई आदमी आया है आप गौर से देखिएगा औरत और आदमी स्ट्रिलिंग और पुर्डिंग है लेकिन कोई सर्वनाम का शब्द नहीं बदला इसलिए यह हो गया मौलिक लेकिन अगर हम यही बात ऐसे कहते हैं कि अपना घर दिखाओ अपनी पैंसिल दिखाओ तो यह लिंग वचन पर बदलते हैं तो यह हमारे कहलाते हैं योगिक तो यह आपको पार्टिशन समझ में आया होगा सभी को गौर से देख लीजिए समझ लीजिए कुछ कोशन हो तो बताईएगा अब हम बात करते हैं प्राविशेशन की प्राविशेशन के अंतर गथी आता है प्राविशेशन आप प्राविशेशन की अगर हम बात करते हैं तो प्राविशेशन की रटी रटाई परिवाशा सभी बढ़ा देते हैं जो विशेशन की विशेशता बताते हैं वह सारे कहलाते हैं प्राविशेशन लेकिन यह परिभाशा अधूरी है और संपूर नहीं है प्राविशेशन की अंतरगत वह शब्दाते हैं जो विशेशन की विशेशता मात्रा के रूप में बताते हैं ठीक वह सारे कहलाते हैं प थोड़ा छोटा है अब आप देखिए यहां पर यह शब्द विशेशन है कि यह आप से पहले भी कहां था और यह आपका प्रविशेशन क्यों क्योंकि यही शब्द आपकी इसकी विशेशता छोटा तो है लेकिन थोड़ा छोटा है मतलब जादा छोटा नहीं है थोड़ा छोटा और भी छोटा तो जब जैसे आपने का दूद बहुत गर्म है तो गर्म तो है लेकिन बहुत गर्म है तो यह जब आप बताते हैं कि काला है तो बहुत काला है थोड़ा काला है जरा काला है इस तरह के जब आप शब्द प्रयोग करते हैं तो वह आपका कहलाता है प्राविशेशाण ठीक है तो यह बार समझ में आई होगी सभी को प्राविशेशाण के रूप में तो यही इतना बात समझ में आई होगी और मैं बताती हूँ देखिए प्राविशेशन के रूप में हम अव्य और विशेशन दोनों के शब्दों को प्रयोग करते हैं कैसे वो करके दिखाती हूँ आपको देखिए जैसे हम लोग ने पढ़ा था कम जरा तनिक यह सारे शब्द में अव्य में आपको बताए होंगे उसके बाद जैसे हम लोग कहते हैं गाढ़ा हलका ठीक है अब आप यह गौर से देखिएगा यह अव्य के शब्द है और यह विशेशन है लेकिन यह दोनों ही शब्द प्राविशेशन में काम करेंगे कैसे दिखाती हूं जैसे हमने का सफ साड़ी हलकी पीली है अब अगर इस बाके को पढ़िए तो क्या साड़ी आपकी हलकी और पीली यह नहीं का जा रहा है पीले कलर में तो है लेकिन हलकी पीली है तो पीले की विशेशता बता रहा है कौन हलकी तो इसलिए इसका नाम प्राविशेशन ठीक है अब जैसे दूद कम ठंधा है अब आप देख सकते हैं ठंधा तो है लेकिन कम ठंधा है यानि प्राविशेशन के रूप में अव्य और विशेशन दोनों के ही तत्य काम करते हैं यह आपको समझ में आ गया होगा ठीक है अब बात करते हैं विशेशन की अवस्था विशेशन की अवस्था विशेशन की अवस्था अवस्था से यहां क्या सम आप लगाते हैं यह तो आपको पता होना चाहिए हर चीज का कोई ना कोई एक इस्तर होता है और उसके प्रियोग की कोई ना कोई अवस्था होती है जैसे हम कोई भी ची लेते हैं तो उसको कितने रूपों में प्रियोग कर लेते हैं ठीक उसी त तो मावस्था इसमें भी बहुत सारे प्रश्ण बनकर आते हैं जिसे आप देख सकते हैं मैं बताती हूँ हुआ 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 है है आप देख रहे हैं कि यह विशेशन की तीन अवस्थाएं हैं और इससे बहुत सारे प्रश्ण बनते हैं मूला वस्था का मतलब है कि विशेशन के शब्दों को जब हम उसके मूल रूप में ही रखकर प्रयोग करते हैं तो वो विशेशन की कहलाती है मूला वस्था जैसे रमेश छोटा है, मीरा सुंदर है, दूद्ध गर्म है आपने देखा छोटा छिक्शंदर गर्म यह जैसा है वैसा ही हमने प्रियोग वाक्य में कर लिया तो यह हमारी विशेशन की कौन सी अवस्था हुई मूला वस्था अगर हम उत्तरा वस्था की बात करें तो उत्तरा का मतलब होता है दो ऐसी चीजे ठीके याद रखिएगा जैसे हमें तुलात्मक अध्यन करना हो दो जैसे राम श हमारा उत्तरा वस्था के नाम से जानी जाती है और इसमें दो चीजे एक दूसरे से बिलकुल अलग होती है इनका लिंग और उसमें कोई असर नहीं होता है मतलब हम यह नहीं जैसे कई बार हम लोग कहते हैं कि तुम जैसे शेर की तरह बलवान हो तो आपने दो लोग की अत्तमा वस्था का मतलब हम होता है कि किसी सम्मेंसे जिसमें एक ही गुंद चल रहा हो और समू मेंसे आपने एक जैसा ही मतलब उसका बिवरन किया तो उसे हम लोग उत्तमाव अवस्था कहते हैं जैसे नदीयों में श्रेष्ट गंगा है तो कुल मिलाकर आप यह कह सकते कि एक जैसे समुवाले में से जब किसी एक कुछ श्रेष्ट दिखाना हो तो उसे हम क्या कहते हैं उत्तमावस्था तो यह आपको समझ में आया होगा कि विशेशन की और उसके मूल रूप में तुलना के रूप में या स्वेश्टता के रूप में प्रयोग करते हैं तो उसे हम लोग कहते हैं विशेशंक्री अवस्ता जैसे फिर्फ्त उत्तरा बताया जाए तो वह उत्तरा कुछ चुलिंदा शब्द आपको दिखाती हुँ जो पेपर में बनते आये हैं और आते भी रहते जब इसमें आप शब्द लगा सकते हैं प्रत्य तर और इसमें लगता है तम दिखाते हैं आपको कि अब जैसे आपने बनाया सुन्दर अब इसमें तर लगा दीजिए अब आप कहेंगे अच्छा का क्या बनेगा वो भी दिखा देती हुँ देखिए इस तरह से बनता है आपने देखा कि यह क्या है तो आज की कख्षा में आपने विशेशन से संबंधित विशेशन की परिभाशा उसके प्रकार विशेशन की अवस्था ठीक है और आपने साथी साथ इसकी जो प्राविशेशन सीखा तो बहुत सारी चीज़े और वी तथ्ये हैं जो की आपको अगली कख्षा में मैं बताऊंगी लेकिन आप याद रखिएगा इनसे बहुत प्रशनाते हैं सो मुखे मुखे बा पुछी बताईए तो कोशिश कीजिए कि आप इसको कर सके तो मैं चाहूंगी कि आप लोग इसी तरह से अध्यन करते रहें और हम लोग आगे की कख्षा में फिर से मिलेंगे लेकिन आज की अब तक की कख्षा में जो कुछ भी हुआ वह आपने अच्छे से अध्यन किया हो क्योंकि अब इसी पर मैं आपके लिए प्राक्टिस से लेकर आऊंगी और बहुत सारे प्रश्णा आपको मैं कराऊंगी तो आज की कख्षा इतनी ही के लिए बने